नमस्कार आप देख रहे हैं फ्रेंज टाइम न्यूज मैं पुनीता मित्रा आई अनजर डालते हैं आज की ताज़ा खबरों पर कोरिंटाइन के लोगों को बर्थडे पर बच्चे निबाटा फल लागडाउन के दौरान रेट क्रॉस सोसाइटी द्वारा चलाय जा रहे सामुदाइक किचन टामसन इंटर कालेज में मौजूद लोगों को बच्चे के बर्थडे पर अभिभाव को निकिया फल बित्रा जहां एक तरफ लागडाउन के दौरान भारत के कोने कोने की सामुदाइक संसा के साथ ही आम नागरिक भी अब आगे आकर कॉरिंटाइन किये गए लोगों को उनके भोजन की ब्यवस्था करवा रही है वहीं जन्पत के टामसन इंटर कालेज में चल रहे सामुदाइक किचन की सूचना मिलते ही नगर के आम नागरिक भी उच्चाहित हो उठे और तमाम लोगों ने आगे आकर लोगों की सहायता में बढ़ाया हाथ इसी क्रम में मुख्य साखा प्रवंधग भारतिय स्टेट बैंक में कार्यत स्रीकाम तिवारी ने अपने बच्चे स्रीहित तिवारी का बर्थरे आज टामसन स्कूल में मौजूद लोगों के बीच मनाया जहां बच्चे के साथ मा और परजुनों ने सोसल डिस्टेंस बनाते हुए कॉरेंटाइन किये गए तीन दर्जन से अधिक लोगों को किया फल बित्रा स्रीहित की माता ने प्रोचाहित होते हुए या भी कहा कि हम और हमारा परिवार आज ऐसे पुनीत कारे में सामिल होकर खुसी महसूस कर रहा है जिस समय रेटकार सोसाइटी के सदस राजेस सिरिवास्तो बीके सिरिवास्तो जस्पाल सिंग सलूजा दिलीप पांडे ओंकार पाठक केवी सिंग सेर बहादूर सिंग पंकस सिनहा अतुल सिरिवास्तो बिकास मनोहर सिरिवास्तो चित्रांस कल्यान परिशत के अध्यक्ष अनिल कुमार श्रिवास्तो अमित पांडे मौजूद रहे यूर रिपोर्ट अतुद श्रिवास्तो गोंडा ये सर आज आप अपने बच्चे को ट्रेट करार सोसाइटी द्वारा चलाए जा रहे कमुनिटी किचन में लेके आए अज हमारे बच्चे का श्रीहिति वारी का दो साल जंदिन है और प्रमात्मा की कृपा से अम लोगों ने सोचा कि यह उच्छित जगह है जहां पे जो नीडी लोग है उनको साथ में बोजन कराया जाए इसी संब्दम्द में जो शेल्टर होम में लोग रुके हुए हैं औरके जंदिर मनाने के लिए बच्चे का नाम शृहित बताएं और आपका पर्चे में शृकान की वारी हूं तो यहां आपने आज बच्चे के बढ़डे पर लोगों के बीच आपको परसे जानना चाहेंगी आप कैसा महसूस कर रही है आज आज आपका बच्चा अपने बड़्डे पर यहां कोरिंटाइन के जा रहे करना पर दूसरे लिए हमारे साथ थे श्रीहती हित जी के माता-पिता-जी जो आज बच्चे के स्रीहित के बाड़े पर कुरंटाइन किया रहे लोगों को फलवित्राड किया वास्तों में ऐसे ही लोग आगे आकर के आज समाज की सिवा कर रहे गोड़ा से